Hello friends, good morning everyone. Today we are once more gathered here to learn something. आज हम लोग बात करने वाले हैं may पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं may पे हमारे grammar का, हमारे english grammar का, हमारे spoken English का one of the most important topic और one of the most wanted topic है। Actually what happens, we know very well, if you are learning modal verbs, if you are going through modal verbs, if you are not learning may, then it is seems that our learning, our education is incomplete. अगर हम लोग किसकी बात करें, अगर हम लोग modal verb की बात करें, अगर हम लोग मॉडल्स की बात करें और उसमें may की बात ना करें तो अच्छा ही नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि may क्या है, थोड़ा सा लेट तो भले आया है लेकिन है ये अपने आप में कंप्लीट। और आज मैं आपको सारे इसके यूज बताऊंगा, सारे यूज, सारे यूज। इसके अलावा आपको कहीं नहीं जाना पड़ेगा, ये मेरी गारंटी। आप यूट्यूब पे पूरा सर्च कर लीजिए, सारी बुक्स में देख लीजिए। इसके जितना मैं आपको आज may का यूज बता दूंगा, इसके अलावा may का यूज कहीं और कुछ नहीं होता, ये मेरी गारंटी है। ये मैं आपसे वादा करता हूं कि I will try to give my best and I will also give you all uses of may in English grammar, in errors and in spoken English. I am trying to cover each and every area. Basically हम लोग क्या कर रहे हैं, बोलने के लिए काम कर रहे हैं। मैं डेली आपसे बोल रहा हूं कि प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस करिए। और आज यह बात याद जान रखिए, अगर आपको english सीखना है तो प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा। मैं डेली चिल्ला रहा हूं, बार बार कह रहा हूं। और अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए ना ये वीडियो, उनको भी बता दीजिए ना कि पढ़ो यार, तुम क्या कर रहे हो। उनको भी पढ़ाना है, अपने खुद भी पढ़ना है, सीखना है, सिखाना है। आपका सबसे बड़ा जिम्मेदारी यह है कि आप खुद तो पढ़ रहे, अच्छी बात है, दो चार लोगों को और भी कल्याण करिए ना, दो चार लोगों को और वीडियो शेयर करिए ना। आइए देखते हैं may के यूज को। सबसे पहली बात, if you are going to start use of may, तो सबसे पहले एक बात तुम्हारे दिमाग में तुरंत आती है क्या, कि ये it is used for formal permission. एकदम ध्यान से देखिएगा, मैं कोई भी पॉइंट छोड़ूंगा नहीं, कोई पॉइंट नहीं छोड़ूंगा, एक एक पॉइंट पे बात करेंगे। फॉर्मल Permission, फॉर्मल Permission क्या होता है भाई? मैं आपसे कहा था कि मैं आपको Permission की एक अलग वीडियो दूंगा जिसमें आपको मैं सारे permission, formal permission, rough permission और साथ में मोरल Permission होता है, या फिर बोले तो किसी से जब हमें किसी से जब कोई काम लेना होता तब भी हम लोग Permission देते हैं, जहां पे हम लोग वुड और कुड का प्रयोग करते हैं, तो हम उसके आपको अलग से एक वीडियो Permission की प्रोवाइड कराएंगे। But here one of the most, अगर आपको Permission लेना है ना तो सबसे क्या होता है, हमारे जो बोलचाल की भाषा में जो ज्यादातर यूज होता है वो किसका होता है, may का यूज होता है। जब हम क्लास फर्स्ट में थे, when we were in class first, at that time our teacher, our ma'am used to teach us what?
If you have to go outside then you have to say what, may I go outside sir, may I go for water, may I go for drink water. तो क्या करते थे हम लोग, सर से पूछा करते थे, क्या करते थे भाई, वो Permission लिया करते थे, Permission Permission Permission. और जब हमको अंदर आना होता तो क्या करते थे हम, sir may I come in sir, याद आ रहा है कि नहीं वो दिन। So what that was the first use of may. वहीं से हम लोग क्लास फर्स्ट से यूज कर रहे हैं may का। फिर भी मैं आपको इसलिए सिर्फ दोहरवा दे रहा हूं ताकि आप जान तो लीजिए। जैसे मैं इसका अगर एग्जाम्पल की बात करूं, देखिए may I come in sir, मैंने क्या किया, बहुत पुराना एग्जाम्पल लिखा है, लेकिन मैं सोच रहा हूं कि आपको एक बार रिमाइंड करा दूं, आप एक बार जान लीजिए। Okay, may I come in sir, may I go out sir, may I go out sir. या आप सर का यूज यहां पे भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, आप क्या कर सकते हैं, sir may I go out, आप यहां पे भी कर सकते हैं ऐसे भी, sir may I go out means what, you may use sir either in the starting of the sentence or in the last point of the sentence, you may use sir at both places. दूसरी बात ये तो कोई Permission बात लेने की, ये मैं Permission लेने की बात कर रहा हूं। मैं एक बात जान लीजिए आप कि Permission का जो दोनों सेंस में होता है, Permission हम लोग लेते भी हैं और Permission देते भी हैं। मेरी बात याद रखिएगा, जब भी आप बात करेंगे may का तो फॉर्मल Permission की बात करेंगे और वहां पे Permission लेने की भी बात करेंगे और Permission देने की बात करेंगे। जैसे ये तो ठीक हमने Permission ले लिया सर से कि क्या सर मैं अंदर आ जाऊं, क्या सर मैं बाहर हूं, सर क्या कहते हैं, yes you may go, yes you may go, या you may go. हम लोग वो सर कहा करते थे ना, क्या कहते थे कि you may go now, you may go now. ये किसकी बात हुई? ये तो Permission लेना था और यहां Permission देना था। एकदम ध्यान समझ, एकदम मैं सारी बारीकियां बता रहा हूं, कुछ भी नहीं छोड़ रहा हूं। You may go now, अब आप जा सकते हो, yes you may go, there is no need to stop here, अब रुकने की जरूरत नहीं है, आपको जाना है, जाना है, जाना है। यहां पे तो मैं Permission ले रहा था ना कि मैं आऊंगा सर, मैं आऊंगा, may I come in sir, but यहां पे क्या कर रहा हूं, मैं जा रहा हूं, मैं जा रहा हूं। तो मीन्स क्या बात हुई, एक बात समझ में आ गई कि Permission लेना हो या Permission देना हो, कौन सा permission, formal, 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 formal नहीं समझे कोई बात नहीं, ऑफिशियल Permission भैया, ऑफिशियल, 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 जहां पे कुछ फॉर्मेलिटी दिखानी हो, जहां पे कुछ क्या करनी हो, फॉर्मेलिटी दिखानी हो, जहां पे कुछ आपको फॉर्मेलिटी दिखानी हो, जहां पे कोई आपका सीनियर हो, आपका कोई बॉस हो, आपका टीचर हो, आपका स्कूल का प्रिंसिपल हो, at that all places you may use may. ये बात समझ में आ गई, इतनी बात समझ में आ गई। अब आइए हम लोग दूसरे इसको देखते हैं। इस बात को गांठ बांध लीजिएगा, पुरानी बात है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोगों को Permission लेने का तो याद रहता है, हम लोगों को Permission लेते समय तो, लेकिन देते समय क्या करते हैं हम लोग भूल जाते हैं। ठीक है, अब ये इसलिए इसको आप लिख लीजिएगा। हम लोग आगे चलते हैं, दूसरे इसको देखेंगे। दूसरा यूज भी इसका काफी तगड़े से यूज होता है इसका।
सेकंड यूज इसका देखते हैं। may जो होता है ना वो क्या करता है, Possibility के लिए भी यूज होता है। Means you can say that may is used in the sense of possibility, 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 yes yes yes, possibility, संभावना, संभावना। May is used in the sense of possibility. Possibility समझ रहे होंगे, संभावना की बात कर रहा हूं, कोई कंफर्म नहीं है, संभावना, पॉसिबिलिटी, ठीक है। मैंने आपसे कहा था कि जब हमारी Possibility 50 से 60% के आसपास हो तो हम लोग कैन का यूज कर रहे थे। याद रखिएगा, कैन का भी यूज करते हैं Possibility के लिए, may का भी यूज करते हैं, कुड का भी यूज करते हैं और Might का भी यूज करते हैं। लेकिन क्या होता है, जब हम लोग may का यूज करते हैं तो यहां पे Possibility जो हमारी होती है वो अराउंड 50% होती है, अराउंड 50% होती है। हमने बताया था आपसे कैन में क्या होता है, 60% के आसपास होता है और यहां पे 50% के आसपास होता है। इसके अलावा एक बात और जान लीजिए कि मैं आपको एक अलग से बताऊंगा जहां पे आपको मैं बताऊंगा कि क्या डिफरेंस होता है may में और Might में, कैन में और कुड में। मैं जल्दी आपको कल से परसों तक एक वीडियो दूंगा जिसमें आपको मैं पूरा डिफरेंस बताऊंगा कि may का Might में क्या डिफरेंस है, कैन का कुड में क्या डिफरेंस है। ओके, और आपको मैं बताऊंगा और आप किसको बताएंगे, आप अपने सारे फ्रेंड्स को बताएंगे, आप अपने सारे मित्रों को बताएंगे, आप अपने सभी उन सभी चहेतों को बताएंगे जिसको आप लाइक करते हैं, जिनको आप पसंद करते हो। ओके, आप कुछ भी कर रहे हो, आप स्टूडेंट हो, आप जॉब कर रहे हो, बिजनेसमैन, कुछ भी हो, लेकिन आपको इसका यूज जानना चाहिए। मैंने क्या कहा, हम लोग जो may का यूज करते हैं वो Possibility के लिए करते हैं। Possibility जैसे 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 एग्जाम्पल, जैसे बस में कम, मतलब क्या हो रहा है, बस आज आ सकती है, it may rain, ये बड़ा फेमस है, it may rain. अब देखिए दो चीजें होती है यहां पे, it may rain today, मैंने क्या बोला कि आज बारिश हो सकती है, हो सकती है, कोई क्लियरिटी है क्या? नहीं है। हाँ ठीक है, हम बाहर गए, मौसम क्या देखे, बाहर बादल था, then we start saying and we have just only the probability, and here the probability is at around 1/2. Here the probability of having rain on the particular day, on the particular time is 1/2. Means 1/2 probability means I think you are understanding very well. Means what? The percentage of happening or non-happening the particular task is about 50%. Maths पढ़ा है ना, प्रायिकता पढ़ा है, probability वही वाला ना, जहां पे क्या करते थे, कॉइन को टॉस करते थे। ये क्वेश्चन हमारे क्या है, ये क्वेश्चन हमारे मैथ्स में भी आता है, 11th 12th में, 9th 10th में वहां पे आता है। तो क्या हुआ बात, Possibility के भी सेंस में हम लोग किसका यूज करते हैं, may का यूज करते हैं। आप ये भी कह सकते हैं Ram may come today, Ram may come today, मतलब क्या बताइए कि Ram may come, may come, may come, आ सकता है, आया कि नहीं कुछ नहीं पता है, बस क्या पता है कि राम आ सकता है। तो ये दो बातें आपके समझ में आ गई। और अब जो मैं बताने जा रहा हूं आपको, ये सबसे इंपॉर्टेंट यूज है, सबसे पावरफुल यूज है। सबसे क्या करते हैं हम लोग क्या करते हैं, आए दिन दो काम करते हैं, या तो किसी को आशीर्वाद देते हैं या तो किसी को कभी कभी क्या होता है गुस्से में श्राप देते हैं। तो याद रखिए, आपको किसी को आशीर्वाद देना है, आपको किसी को श्राप देना है, आपको किसी के बारे में कुछ मंगल कामना करनी है, तो भी आप किसका यूज करेंगे, may का यूज करेंगे। तब भी आप किसका यूज करेंगे, may का यूज करेंगे। आइए देखते हैं कैसे। तीसरा यूज है, एकदम ध्यान से देखिएगा। तीसरा यूज है, you can say may is used in the sense of, या may is used with for wish. Wish समझते हैं, किसी की मंगल कामना, मंगल कामना, Wish, किसी को ब्लेस करना है, आपको आशीर्वाद देना है, ठीक है ना, तो may का यूज कर दीजिए ना, क्या दिक्कत है। किसी के लिए आपको प्रे करना है, प्रेयर, प्रेयर, हे भगवान मैं किसी तरीके से क्या हो जाऊं, पास हो जाऊं। अगर किसी को आपको श्राप देना है, श्राप, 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 श्राप समझते हैं ना, CURS, कर्स होता है, जिसका मतलब होता है श्राप देना। किसी के लिए विश करना है, ब्लेस देना है, प्रे देना, कर्स करना, उसके लिए भी किसका यूज करेंगे, may का यूज करेंगे, may का यूज करेंगे। याद रखिएगा, may का यूज करेंगे। जैसे जैसे मैं आपसे कह दूं may God bless you, may God bless you, भगवान क्या करें आपको आशीर्वाद दे, भगवान आपको आशीर्वाद दे, आशीर्वाद दे। मैं आपसे कह सकता हूं कि may you live long, may you live long, may you live long. मेरी राइटिंग थोड़ी सी क्लियर नहीं होती, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, तो लेकिन आप कोशिश करेंगे तो मैं सिर्फ बोल देता हूं ना, ताकि आप समझ पाए। मे you live long, क्या हो, आप दीर्घ आयु हो, आप ये एग्जाम पास करें, may you pass this exam. हालांकि याद रखिएगा, ऐसे कभी कभी लोगों के मन में क्या होता है, कंफ्यूजन होता है कि आप may का यूज उनके एग्जाम को पास होने के लिए उनकी मंगल कामना कर रहे हैं या फिर ये कह रहे हैं Possibility बता रहे हैं। तो वो क्या होता है ना, अगर तो आदमी थोड़ा सा अगर नहीं समझ पा रहा है तो कई बार लोग इसका नेगेटिव इफेक्ट भी ले लेते हैं। ऐसा मेरे साथ हुआ है। एक बार एक हमारे मित्र थे, एग्जाम देने जा रहे थे, तो मैं उनसे क्या बोला, may you pass this exam. तो उन्हें ये लगा कि मैं क्या करता हूँ, Possibility बता रहा हूँ कि तुम एग्जाम पास कर सकते हो। उन्हें नहीं पता मैं किस लिए यूज कर रहा हूँ, मैं तो यूज कर रहा था, मैं तो विश कर रहा था ना, मैं तो विश कर रहा था उनके लिए भाई। लेकिन क्या होता है कभी कभी जब लोग नहीं समझ पाते तब भी दिक्कतें आती हैं। तो मीन्स what, हम लोग may का यूज क्यों करते हैं, जब किसी को ब्लेस करना हो, किसी को प्रे करना हो, किसी को कॉज करना, जैसे may ही डाई, वो भगवान करे वो मर जाए, ऐसे भगवान न करे ऐसा हो, लेकिन हम लोग यूज नहीं करेंगे ना, भगवान करे वो जय श्री राम हो जाए। तो यहां पे क्या होता है, यहां पे may का मतलब क्या, भगवान करे, करे, भगवान करे, भगवान करे ऐसा हो। या मतलब क्या हो रहा है कि हम लोग कहीं ना कहीं क्या कर रहे हैं, भगवान के माध्यम से बातें कहते हैं। कब? जब या तो हम प्रसन्न होते हैं, जब किसी को ब्लेस करते हैं और जब किसी को कर्स करते हैं। आप एकदम ध्यान से समझ लीजिए, इसका यूज करिएगा आज से, आज ही आपको यूज करना है, आज आपको यूज इसका करना ही करना है, कम से कम 10 बार यूज करना है। कम से कम 10 लोगों को जिनको आप पसंद करते हैं उनको बोलेंगे you may leave, you may do this work ना, you may succeed in your life, जो भी कहना किसी के लिए कहेंगे। ओके, तो मतलब ये बात समझ में आ गई कि जब हमें विश करना है, ब्लेस करना है, प्रे करना है, कोर्स में किसका यूज करेंगे हम लोग, may का यूज करेंगे। अगली बात देखते हैं, जो may का हमारा नेक्स्ट यूज, चौथा यूज है। इसको एकदम ध्यान से समझिएगा, एकदम ध्यान समझिए, इसको लिखते रहिए। मैं बार बार कहता हूं आपसे कि जब भी आप लोग वीडियो देखिए बैठिए तो अपने पास एक कॉपी कलम जरूर रखिए। You must have a copy and pen, that's how whatever you are thinking in your mind that should be noted in your copy, that should be noted. Purpose के सेंस में भी यूज करते हैं, in the sense of purpose. Purpose, अब पर्पज की बात क्या होती है? उद्देश्य जानते हैं ना, उद्देश्य, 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 उद्देश्य मतलब क्या होता है? जब मेरा कोई पर्पज होता है, जब मेरा कोई उद्देश्य होता है, उसे कॉम्प्लेंसी के लिए भी हम लोग may का यूज करते हैं। और यहाँ पे तीन वर्ड यूज करते हैं, एक तो दैट का यूज करते हैं, दूसरा सो that करते हैं और इन ऑर्डर that use करते हैं। तीन चीजें यूज करते हैं, दैट का यूज करते हैं, सो that का यूज करते हैं और in order that. Okay, बात समझ में? तीन तरीके से हम लोग दैट का यूज करते हैं। हालांकि जब से जो इसमें मैक्सिमम कॉमन होता है, जो मैक्सिमम होता है वो क्या होता है, सो that use होता है। कैसे हम लोग यूज करते हैं इसका थोड़ा सीख लेते हैं। पर्पज का यूज कैसे करते हैं। जैसे मान लीजिए आप एक सेंटेंस कह रहे हैं, he comes here so that he may learn English. He comes here, वो यहां आता है, क्यों आता है? सो that. देखिए यहाँ मैंने यूज किया सो that, so that देखिए मैंने यहाँ पे यूज कर दिया, so that he may learn English, he may learn English, he may learn English. अब देखिए he comes here, वो यहाँ पे आता है, he comes here, समझ रहे, एक सेंटेंस है, ठीक है, वो आता है, जाता है, खाता है, present indefinite, you are seeing that here what we are using the present indefinite, after that we are using what, so that. Why? Means we are just going to remind the purpose why he is coming here, this is the purpose of his coming here. वो यहाँ, उसके यहाँ पे आने का पर्पज क्या है, किस लिए आ रहा है, किस लिए आ रहा है। वो यहाँ पे आता है ताकि, हालांकि इसको हम लोग ये भी कह सकते हैं कि ताकि के सेंस में यूज होता है ये, ताकि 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 के सेंस में यूज होता है। वो यहाँ पे आता है ताकि वो english सीख सके। यहाँ पे मैं दिखाई दिया, ठीक है। ऐसे हम एक सेंटेंस और भी कह सकते हैं, दूसरा देखा जाए अगर कि we must obey our teachers, We must ताकि के सेंस में होता है, इसको याद रखिएगा, ताकि, ताकि। अब बड़ी की छोटी बड़ी होती है ये मुझे नहीं पता है, ठीक है, तो ये आपको खुद समझना, आप थोड़ा सा ताकि मैं बड़ी होगी छोटी होगी आपको खुद समझना है, ठीक है। We must obey, we must, थोड़ा मैं साफ साफ लिखता हूं, अक्सर दिक्कत हो जाती है। We must obey our teacher so that we may score good marks. यहां पे देखिए मैंने क्या लिखा, we must obey our teacher. ये अपने आप में एक कंप्लीट सेंटेंस है। इसको आप क्या कह सकते हैं कि ये अपने आप में एक कंप्लीट सेंटेंस है। पहले सेंटेंस का यूज किया हमने, सिंपल सेंटेंस जैसा भी सेंटेंस का एक सेंटेंस यूज किया, फिर आपने क्या किया, सो that का यूज किया, दैट का दैट भी कर सकते थे, सो that भी कर सकते हैं, इन ऑर्डर that भी करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। So that we may score good marks, जिससे कि क्या हो, हम लोग क्या कर पाए, अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाए, मैक्सिमम मार्क्स गेन कर पाए। इतनी बात समझ में आ गई, ये बहुत इंपॉर्टेंट था पर्पज वाला, ठीक है। अब आगे चलते हैं। कभी कभी क्या होता है, इसको आपने लिख लिया होगा, कभी कभी क्या होता है कि हम लोग जो may का यूज करते हैं ना, वो हैव के साथ यूज करते हैं। इसको मिटाता हूं मैं, इसको मिटाता हूं, इसको लिखते रहिए आप, and you have to do practice, you have to keep on practicing. I am requesting you daily that if you will not learn something, no one teacher in this world who can teach you. जब तक आप खुद पढ़ना सीखना नहीं चाहोगे ना, कोई आपको नहीं सिखा सकता, कोई नहीं। पहले आपके अंदर खुद से भी कुछ काम करने की इच्छा आनी चाहिए, आपके अंदर इच्छा आनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको लगता है कि मुझे पढ़ना तभी वीडियो देखा करिए, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको लगता है कि मुझे समझ में आ रहा है, सर अच्छा पढ़ा रहे, तभी वीडियो को देखिए और इसको शेयर भी करिए। नहीं अच्छा लगता तो आप मुझे कमेंट करिए, क्या दिक्कत है, क्या चीज़ें आपको समझ में नहीं आई, वो चीज़ों को मैं क्या करूँ, कोशिश करूँगा फुलफिल करने का, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, हम लोग may का यूज करते हैं हैव के साथ, may का यूज करते हैं हैव के साथ, may plus have plus verb की थर्ड फॉर्म। अब खुद सोचिए, मैंने आपसे क्या कहा था पहले क्लास में, कहा था जिस दिन हम लोगों ने मॉडल verb स्टार्ट किया उस दिन मैंने आपसे कहा था कि may क्या होता है, अपने साथ हमेशा क्या करता है, verb की फर्स्ट फॉर्म लेता है। अब देखिए, भले ही मैं थर्ड फॉर्म यूज कर रहा हूं लेकिन बीच में हैव आ रहा है, may और verb की थर्ड फॉर्म बीच में कौन आ रहा है, हैव आ रहा है, या तो हैव आता है या तो बी आता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि जब may के साथ verb का थर्ड फॉर्म यूज करते हैं तो क्या करते हैं, may के साथ हैव का यूज करते हैं। किस सेंस में, सकता था के सेंस में। जैसे मैं आपसे बोलूं he may have rained, it may have rained, जैसे मैं बोलूं आपसे it may have rained, अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, may के साथ हमने, ये हमारा शायद पांचवा यूज है, जो भी होगा देख लीजिएगा। may के साथ हमने क्या किया, हैव का यूज किया प्लस verb की थर्ड फॉर्म का यूज किया। may के साथ हमने हैव का यूज किया प्लस verb की थर्ड फॉर्म का यूज किया। It may have rain today, sorry it may have rained, बारिश हो सकती थी, हो सकती थी। अब बता मैंने हुआ कि नहीं वो अलग चीज है, लेकिन क्या था जब मौसम 2 दिन पहले ऐसा था कि हम लोग क्या लगा, it may have rained, बारिश हो सकती थी। राम आ सकता है, राम may have came, Ram क्या कर सकता है, आ सकता ही में कह सकते हैं क्या वो किसी को मार सकता है, he may have killed anyone, वो किसी को मार सकता था, मार सकता था, मार सकता था, सकता था के सेंस में, सकता था के सेंस में, याद रखिएगा सकता था के सेंस में जब हम लोग यूज करते हैं तो वहां पे करते हैं may के साथ have plus verb की थर्ड फॉर्म, may के साथ have plus verb का थर्ड फॉर्म, बड़ी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखिएगा। और जो अब हम आपको बताने जा रहे हैं अगला यूज, ये यूज क्या करता है, जब हम लोग जब कंटिन्यूअस में होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं तो वहां पे क्या कर सकते हैं, क्या करते हैं, may के साथ बी का यूज करते हैं प्लस verb का आईएनजी फॉर्म यूज करते हैं। किस सेंस में, जब हम लोग कुछ करते, जैसे मान लीजिए मैं आपसे बोलूं कि वो टहल रहा होगा, जैसे मैं आपसे बोलूं अगर कि वह टहल रहा होगा, he may be walking, he may be walking. हालांकि एक बात जान लीजिए, may का यूज लगभग हम लोग सारे सेंटेंस में और सारे टेंस में अलग अलग करते हैं, ठीक है, लेकिन कुछ कॉमन चीजें आपको समझना। जैसे देखिए हमने यहाँ पे क्या किया, ही MAY BE वॉकिंग, वो क्या कर रहा होगा, टहल रहा होगा। तो यहाँ पर हमने क्या किया, वहां पर हमने क्या किया, may के साथ बी का यूज किया और प्लस verb का आईएनजी फॉर्म यूज किया, verb का आईएनजी, सॉरी verb का आईएनजी फॉर्म यूज किया, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, verb का आईएनजी का फॉर्म यूज करते हैं। कब यूज करते हैं, जब हम लोग may के साथ बी यूज करते हैं और हमें कंटिन्यूटी कुछ दिखानी होती है, हमें जब कंटिन्यूटी दिखानी होती है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। हाँ, स्पेलिंग थोड़ा सा कभी कभी दिक्कत हो जाए, उसमें कोई दिक्कत नहीं, WL अब सही है, हाँ okay. He may be walking, क्या कर सकता है वह, ही MAY BE वॉकिंग, वो टहल रहा होगा, रहा होगा ना। मैं क्या कर रहा हूं यहां पे, अगर एक तरीके से मैं क्या बता रहा हूं, कंटिन्यूटी बता रहा हूं कि वो क्या कर रहा होगा, वो क्या कर रहा होगा। राम पढ़ रहा होगा, राम पढ़ रहा होगा, राम MAY BE रीडिंग या राम MAY BE स्टडिंग। अध्ययन करना को स्टडी कहते हैं, रीडिंग को कहते हैं पढ़ना।
राम क्या कर रहा होगा? पढ़ रहा होगा, ठीक है। मोहन खेल रहा होगा। बनाइए ना सेंटेंस, खूब सेंटेंस बनाइए। आप अपने डेली लाइफ में देखिए कहां पे इसका यूज हो रहा है, वो सारे सेंटेंस आप बनाइए। ही MAY BE रीडिंग, क्या कर रहा होगा वो? पढ़ रहा होगा। ओके, सो अब क्या हो रहा है, हम लोग ये देखें कि may के साथ अगर हम लोग आईएनजी का यूज करें तो बी के साथ हम क्या कर सकते हैं, हम लोग अगर may के साथ बी लगाएंगे और उसके बाद verb की आईएनजी लगाएंगे तो हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी कंटिन्यूटी बता सकते हैं कि वो क्या कर रहा होगा, रहा होगा ना, रहा होगा। एक बात समझिएगा, पहली बात तो हम यहाँ पे एक तरीके से पॉसिबिलिटी ही बता रहे हैं क्योंकि वो खेल रहा होगा, बात समझिए, वो पढ़ रहा होगा, वो दौड़ रहा होगा। Means what, here we are also seeing the possibility, we are discussing about only what possibility in continuous tense, in continuous tense. Okay, और हम लोग जो एक और यूज करते हैं, जो मैं आपको बता दूं may का आखिरी यूज, वो क्या होता है, जब हम लोग जब किसी से कुछ मांगना होता है, जब किसी से कुछ मांगना होता है तो वहां पे हम लोग क्या करते हैं, may के साथ I have का यूज करते हैं। जैसे may I have a glass of water, may I have a glass of water. अब देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया, may I have a glass of water, क्या मुझे आप एक गिलास पानी देंगे? मतलब क्या करते हैं, मैं आपसे मांग रहा हूं भैया, may I have a glass of water, आप मुझे एक गिलास पानी देंगे क्या? May I have, यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, may I have का यूज किया, मीन्स स्ट्रक्चर क्या बन सकता है, may plus subject plus have plus object. जैसे may Ram have a bottle of water, a bottle of water, या कह सकते हैं कि may Ram have a 2 cup of tea या 1 कप ऑफ टी, क्या आप राम को एक कप टी दे सकते हैं? ऐसे ही अपने लिए कह सकते हैं कुछ, जैसे हमें मांगना, वैसे जनरली क्या होता है, हम लोग अपने मांगने के ही सेंस में यूज करते हैं। जैसे मैं आपसे बोलूं, यहाँ पे सीधे बोलूं may I have plus object लगा के, जैसे देखिए may I have a glass of water, may I have a cup of tea, may I have bottle of water, may I have your mobile, may I have your pen, कुछ भी कुछ भी कुछ भी मांगना, कुछ भी मांगना, कुछ भी मांगना हो, मांगने जितना आपको मांगना हो दूसरे से जितना मांगना मांगे, लेकिन किसका यूज करेंगे, may I have का यूज करेंगे। आज के बाद आप जब भी इसका यूज करेंगे तो may का यूज आप इन्हीं सेंस में करेंगे और इसके अलावा may का यूज कहीं नहीं होता। हाँ, परफेक्ट टेंस में होता है, वो काम कर चुका होगा, वो खाना खा चुका होगा, बात समझ में आ रही है, वो खाना खा चुका था, तो हम लोग क्या करते हैं कि उसके साथ have, has और हैड का यूज करते हैं और प्लस verb की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। बात समझ में आई? लेकिन जो बेसिक इसके यूज है वो बेसिक यूज सिर्फ इतने ही है। इसका डिराइव्ड फॉर्म आपको कहीं और मिल सकता है, जहां पे लोग चुका चुकी को ऐड कर देते हैं, अलग से अर्थ कर देते हैं। तो वहां पे क्या होता है कि हम लोग उसके साथ हैव का यूज किए प्लस उसके बाद क्या कर सकते हैं, टेंस के अकॉर्डिंग यूज करते हैं। लेकिन ये जान लीजिए कि इतना ही may का यूज होता है हमारे grammar में, हमारे spoken english में, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इसको पढ़ना है, लिखना है, कॉपी में कॉपी बनाना है और अपने मित्रों को भी बताना है, उनको भी पढ़ाना है, उनको भी समझाना है। अपने घर में कोई छोटा भाई बहन है उसे बताना, उसे समझाना है। और मित्रों अब हम लोग कल क्या देखेंगे, कल हम लोग Permission की बात करेंगे। कल मैं आपको बताऊंगा Permission की, और मैं आपको कल बताऊंगा Might के बारे में। और जैसे हम लोग का Might वाला चैप्टर सेक्शन खत्म होगा ना, हम लोग क्या देखेंगे कि may और Might में डिफरेंस क्या होता है, कैन और कुड में डिफरेंस क्या होता है, एकदम माइन्यूट डिफरेंस होता है। मैं आपको बताऊंगा may, Might, can, could में क्या डिफरेंस होता है और कितना परसेंट कहां पे हमारी Possibility होती है, प्रोबेबिलिटी होती है, ये सारी बातें आपको बताऊंगा मैं आपको अगले वीडियो में। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।